दोस्तों, आपने किसी ना किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर एक instamoney loan एप्लीकेशन की एडवर्टाइज देखी होगी, जिसमें वो बताते हैं कि मात्र दो मिनट के अंदर आप इस एप्लीकेशन से लोन ले सकते हो। तो आज के वीडियो में दोस्तों हम इसी instamoney एप्लीकेशन का कंप्लीट रिव्यू देंगे और यहाँ पर हम इस एप्लीकेशन में लोन अप्लाई करने का ए टू जेड प्रोसेस बताएंगे। तो दोस्तों, अगर आप भी इस एप्लीकेशन से लोन लेने की सोच रहे हो और आप कंफ्यूज हो कि यहाँ से हमें लोन लेना चाहिए या नहीं, तो आप ये वीडियो पूरा देख लो। ये वीडियो देखने के बाद आपका कंफ्यूजन हंड्रेड परसेंट दूर हो जाएगा। सो नमस्कार दोस्तों, Jaggu Gyan में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर देना और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, जिससे हमारे हर आने वाले इसी तरीके से न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हम आ चुके हैं प्ले स्टोर पर और हमने डाउनलोड कर ली है ये instamoney एप्लीकेशन। अब यहाँ पर दोस्तों मैं आपको लाइव प्रूफ लोन अप्लाई करने का प्रोसेस बताऊंगा और इस एप्लीकेशन में क्या-क्या खामी है वो भी आपके सामने लाइव प्रूफ बताऊंगा। तो आपको ये वीडियो पूरा देखना है। वीडियो देखने के बाद अगर आपको ये एप्लीकेशन सही लगे तो आप इसे इंस्टॉल कर सकते हो और उसके बाद यहाँ पर आप लोन के लिए अप्लाई भी कर सकते हो। लेकिन उससे पहले आप वीडियो पूरा देख लो ताकि आपका सारा कंफ्यूजन दूर हो जाए। ठीक है, तो हमने यहाँ पर इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लिया है। अब यहाँ पर हम इसे ओपन करेंगे तो यहाँ पर ओपन वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले हमसे यहाँ पर कुछ परमिशन पूछी जाएगी। तो हमें यहाँ पर यस I agree पर क्लिक करके सारी परमिशन को अलाउ कर देना है। तो हमारे सामने नेक्स्ट पेज ओपन होगा जिसमें हमें साइन अप करना होगा। लेकिन उससे पहले दोस्तों यहाँ पर ऊपर देखोगे तो बताया गया है कि आप instamoney एप्लीकेशन से मात्र दो मिनट के अंदर लोन ले सकते हो। तो इसमें कितनी सच्चाई है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो अब यहाँ पर दोस्तों हमें साइन अप करना है। तो यहाँ पर हम साइन अप वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने यहाँ पर तीन ऑप्शन आएंगे। हम तीनों में से किसी भी एक ऑप्शन से साइन अप कर सकते हैं। तो सबसे अच्छा तरीका रहेगा दोस्तों यहाँ पर मोबाइल नंबर से साइन अप करना। तो यहाँ पर हम मोबाइल नंबर वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पर हमें अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है और सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। तो हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो यहाँ पर हमें एंटर करना है। ओटीपी एंटर करते ही हमारे सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा जिसमें हमें एक सोशल मीडिया कनेक्ट करना है। हम यहाँ पर जीमेल आईडी भी दे सकते हैं और फेसबुक आईडी भी कनेक्ट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर जीमेल आईडी वाले ऑप्शन पर चूज करेंगे तो हमें रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा हमारे जीमेल आईडी वाले सेक्शन में, जिसमें से हमें एक हमारी जीमेल आईडी चूज कर लेनी है जो ईमेल आईडी हम इस एप्लीकेशन के साथ लिंक करना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ पर हमारे सामने नेक्स्ट पेज ओपन होगा जिसमें हमें अपना पैन कार्ड नंबर देना है। तो यहाँ पर हम पैन कार्ड नंबर एंटर करेंगे। पैन कार्ड नंबर एंटर करने के बाद यहाँ पर हम नेक्स्ट करेंगे तो हमारे सामने यहाँ पर कुछ और ऑप्शन ओपन हो गए जिसमें हमारे पैन कार्ड में जो नाम होगा वो यहाँ पर ऑलरेडी शो कर दिया जाएगा। यहाँ पर हमें डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है और यहाँ पर हमारे जेंडर चूज करना है। उसके बाद नीचे एक और ऑप्शन ओपन होगा जिसमें हमारा एम्प्लॉयमेंट टाइप हमें चूज करना है कि हम सैलरीड है या सेल्फ एम्प्लॉय। तो आज हम जिस बाइक का लोन अप्लाई कर रहे हैं वो एक सैलरीड पर्सन है, तो यहाँ पर हम सैलरीड पर्सन चूज करेंगे। तो जैसे दोस्तों यहाँ पर हमने सैलरीड पर्सन चूज किया तो यहाँ पर हमसे सैलरी की डिटेल पूछेगा, जैसे कि यहाँ पर हमारा कंपनी का नाम एंटर करना है, डिजिग्नेशन चूज करना है, टोटल वर्क एक्सपीरियंस एंटर करना है, करंट वर्क एक्सपीरियंस एंटर करना है। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करके यहाँ पर मंथली सैलरी एंटर करनी है और सैलरी मोड चूज करना है कि हमारी सैलरी बैंक ट्रांसफर होती है, कैश में आती है या चेक में आती है। तो यहाँ पर आपको हमेशा बैंक ट्रांसफर ही चूज करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी लैंग्वेज चूज कर लेनी है और सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो हमारे सामने नेक्स्ट पेज ओपन होगा जिसमें हमें यहाँ पर सबसे पहले हमारे एरिया का पिन कोड नंबर एंटर करना है, तो वो यहाँ पर हम एंटर कर लेते हैं। उसके बाद नीचे यहाँ पर पूछ रहे हैं क्या आपने पास्ट में कहीं से भी लोन ली हुई है, अगर ली हुई है तो यस करेंगे, अदरवाइज नो करेंगे।
तो हम यहाँ पर नो करेंगे तो हमारे सामने नेक्स्ट ऑप्शन ओपन होगा जिसमें ये पूछ रहे हैं कि क्या आपके पास क्रेडिट कार्ड है, अगर है तो यस करेंगे, अदरवाइज नो करेंगे। तो हमारे पास है तो यहाँ पर हम यस करेंगे। उसके बाद यहाँ पर ये पूछ रहे हैं कि क्या आपने 2014 के बाद किसी भी लोन का ओवरड्यू किया है, अगर किया है तो यस करेंगे, अदरवाइज नो करेंगे। तो यहाँ पर हम नो कर देंगे। उसके बाद दोस्तों हमारे सामने यहाँ पर दूसरा ऑप्शन ओपन होगा जिसमें हमें एक बैंक सिलेक्ट करनी है। जिस बैंक अकाउंट में हमारा अकाउंट है वो यहाँ पर हम सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर ये पूछ रहे हैं कि क्या आपके पास इस बैंक अकाउंट का डेबिट कार्ड है, अगर है तो यस करेंगे, अदरवाइज नो करेंगे। तो यहाँ पर हम यस करेंगे। उसके बाद दोस्तों ये पूछ रहे हैं कि क्या आपके सेलिड बैंक अकाउंट पर नेट बैंकिंग की सुविधा है, अगर है तो यहाँ पर हम यस करेंगे, अदरवाइज नो कर देंगे। तो यहाँ पर हम यस करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमारी लोन अमाउंट चूज करने को बोलेगा कि हमें कितने लोन की जरूरत है। तो यहाँ पर दोस्तों हम पचास हज़ार रुपये एंटर कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमें सिलेक्ट इंटरेस्ट का ऑप्शन मिलेगा जिसमें हम इंटरेस्ट सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम सिलेक्ट इंटरेस्ट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हम दो परसेंट से लेकर चार परसेंट तक का इंटरेस्ट यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। तो कोई मूर्ख होगा जो चार परसेंट इंटरेस्ट यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पर हम दो परसेंट ही सिलेक्ट रखते हैं। उसके बाद सबमिट एंड चेक एलिजिबिलिटी पर क्लिक कर देना है। तो अब यहाँ पर हमारी एलिजिबिलिटी चेक होगी तो हमें यहाँ पर थोड़ी देर वेट करना है। थोड़ी देर बाद दोस्तों यहाँ पर आप लाइव प्रूफ देख सकते हो, हम यहाँ पर बारह हज़ार पाँच सौ रुपये के लोन लेने के लिए एलिजिबल है। अब इस लोन पर हमें तीन महीना, चार महीना और पाँच महीना का टेन्योर भी मिल चुका है। अब यहाँ से हम दोस्तों हमारे लोन को कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर एक काम करते हैं, पाँच हज़ार रुपये सेलेक्ट कर लेते हैं। और जैसे दोस्तों हमने यहाँ पर पाँच हज़ार रुपये सेलेक्ट किया तो हमें सिर्फ एक ही टेन्योर मिलेगा इस लोन पर तीन महीने का। अब इस लोन को हम तीन महीने के लिए ही ले सकते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों एक ऑप्शन मिलेगा पर्पस ऑफ लोन, उस पर हम क्लिक करके हमारा लोन का पर्पस चूज कर लेना है। उसके बाद सेव लोन रिक्वायरमेंट पर क्लिक कर देना है। तो हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा जिसका नाम है असेसमेंट फीस। अब इस पेज में दोस्तों हमें असेसमेंट फीस एक पे करनी होगी यहाँ से आगे बढ़ने के लिए। वो कितनी है तो कि वो है वन नाइन्टी नाइन रुपीज़। अब ये फीस हमसे क्यों ली जाती है और फीस देने के बाद हमें आगे क्या क्या स्टेप कंप्लीट करना होगा उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। अब ये जो फीस है वो आपके क्रेडिट रिपोर्ट और अदर कोई वेरिफिकेशन के लिए ली जाती है। अब जब हम ये फीस पे कर देते हैं तो आगे हमें यहाँ पर केवाईसी करना होगा और उसके बाद इसका कहना है कि आपको ये लोन तुरंत ही मिल जाएगी। लेकिन दोस्तों एक और बात मैं बता दूं, यहाँ पर इन्होंने साफ साफ बताया है कि अगर आपको लोन नहीं मिलती तो ये जो फीस है वो रिफंडेबल नहीं है। चाहे आपको लोन मिले या ना मिले, यह फीस आपके रिफंडेबल नहीं होगी। तो ये बात का आपको ख्याल रखना है। तो दोस्तों मैं मेरे हर एक वीडियो में बताता हूँ कि कोई भी एप्लीकेशन लोन लेने से पहले फीस मांगे तो आपको कभी भी पे नहीं करनी चाहिए, वो एप्लीकेशन फ्रॉड होती है। लेकिन दोस्तों इस एप्लीकेशन को लेकर बहुत सारी वाइब बनाई हुई है, बहुत सारे यूट्यूबर यहाँ पर फीस पे करके भी दिखाते हैं कि यहाँ पर लोन मिलती है। तो मैं भी दोस्तों यहाँ पर वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ पे करके आपको लाइव प्रूफ दिखाता हूँ कि इसकी सच्चाई क्या है, क्या हमें यहाँ पर लोन मिलेगी या नहीं मिलेगी। तो हम यहाँ पर दोस्तों फीस पे करके आपको लाइव प्रूफ दिखाते हैं। तो फीस पे करने के लिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा प्रोसीड टू पे वन नाइन्टी नाइन रुपीज़। तो हमें उस पर क्लिक करना है। तो हमें यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेंगे जिसमें हमें चूज करना है कि हम यहाँ नेट बैंकिंग या कार्ड से पेमेंट करना चाहते हैं या यूपीआई से करना चाहते हैं। तो हम यहाँ पर यूपीआई चूज करेंगे और प्रोसीड टू पे पर क्लिक करेंगे।
उसके बाद यहाँ पर हमारे सामने यूपीआई आईडी आ जाएगी, जिसमें से हम फ़ोन पे चूज़ कर लेते हैं। तो हमें रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा फ़ोन पे एप्लीकेशन पर, जिसमें हमारे यहाँ पर हमें अमाउंट शो करेगी। अब यहाँ पर हम पे पर क्लिक करके इस अमाउंट का पे कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा पेमेंट सक्सेसफुली हो चुका है और हम एप्लीकेशन में रिडायरेक्ट भी हो चुके हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर बताया गया है कि असेसमेंट फीस सक्सेसफुली रिसीव, यानी कि हमने यहाँ पर पे सक्सेसफुली कर दिया है। अब यहाँ पर हमें कुछ नहीं करना है, थोड़ी देर वेट करना है तो हमारे सामने नेक्स्ट पेज ओपन होगा, जिसमें बताया गया है कि आपको अपना कार्ड रेडी रखना है। अब यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा proceed to live lane check, तो उस पर हमें क्लिक कर देना है। तो हमसे यहाँ पर कुछ परमिशन पूछी जाएगी तो उसे हमें अलाउ कर देना है। तो हमारे सामने नेक्स्ट पेज ओपन होगा, जिसमें अब यहाँ पर बताया गया है कि आपको एक सेल्फी देनी होगी। तो सेल्फी देने के लिए यहाँ पर इंस्ट्रक्शन बताया गया है, इसको फॉलो करते हुए यहाँ पर हमें एक सेल्फी देनी है। तो अब यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा प्रोसीड टू टेक सेल्फी, उस पर हमें क्लिक करना है। तो हमसे यहाँ पर कैमरा की परमिशन पूछी जाएगी और हमारे सामने फ्रंट कैमरा ओपन हो जाएगा, जिसमें हमें एक सेल्फी क्लिक कर लेनी है। और उसके बाद यहाँ पर यूज दिस डॉक्यूमेंट पर क्लिक करके हमें इस सेल्फी को अपलोड कर देना है। तो हमारा केवाईसी यहाँ पर अंडर वेरिफिकेशन में जाएगा और हमारा केवाईसी यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। और उसके बाद हमारे सामने नेक्स्ट पेज ओपन होगा, जिसमें हमारा आधार कार्ड का front and back photo upload करना है। तो हम ये दोनों फोटो अपलोड कर देते हैं। दोनों फोटो अपलोड करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमारे सामने आधार कार्ड में जो एड्रेस है वो आ जाएगा, उसको हमें कंफर्म करना है और यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट करने के बाद यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा। अब यहाँ पर हमारा क्रेडिट रिपोर्ट चेक होगा, तो यहाँ पर हमें थोड़ी देर वेट करना है। उसके बाद यहाँ पर हमसे बैंक पूछेगा, तो हमें यहाँ पर जिस बैंक अकाउंट में इस लोन अमाउंट को लेना है वो बैंक डिटेल यहाँ पर हमें सिलेक्ट कर लेने हैं। तो यहाँ पर हम बैंक डिटेल सिलेक्ट कर लेते हैं और उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर देते हैं। तो कंटिन्यू करने के बाद दोस्तों हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर दोस्तों हमें बैंक स्टेटमेंट अपलोड करना होगा। अब यहाँ पर आप चाहे सेल्फ पर्सन हो या सेल्फ एम्प्लॉय, आपको तीन महीने का बैंक स्टेटमेंट अपलोड करना रहेगा। तो बैंक स्टेटमेंट अपलोड करने के लिए यहाँ पर दो ऑप्शन आएंगे। यहाँ पर हम नेट बैंकिंग से भी अपलोड कर सकते हैं और मैन्युअली भी अपलोड कर सकते हैं पीडीएफ के थ्रू। तो यहाँ पर हम नेट बैंकिंग चूज करेंगे और कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा, जिसमें यहाँ पर हमें नेट बैंकिंग का यूजर नेम और पासवर्ड एंटर करना है। इस बॉक्स पर टिक करके नेक्स्ट पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा और हमारा बैंक स्टेटमेंट ऑटोमेटिक से ही उठा लेगा। उसके बाद हमारे सामने आ जाएगा की स्टेटमेंट, जिसमें हमारी लोन की सारी डिटेल रहेगी, उसे हमें एक बार अच्छे से देख लेना है और यहाँ पर हमें I agree पर क्लिक कर देना है। जैसे I agree पर क्लिक करेंगे तो हमारा यहाँ पर सक्सेसफुली ये सारा की स्टेटमेंट अपलोड हो जाएगा और हमारे सामने अब यहाँ पर लोन एग्रीमेंट ओपन हो जाएगा, जिसको एक बार अच्छे से देख लेना है और यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बताया गया है कि your loan application is complete, please wait till we process your loan application. यानी कि अब हमारी लोन एप्लीकेशन प्रोसेस में चली गई है। अब हमारा सारा डॉक्यूमेंट वगैरह चेक होगा और हमें थोड़ी देर में ही बता दिया जाएगा कि हम यहाँ पर लोन ले सकेंगे या नहीं। उसके बाद दोस्तों हम इसका होम पेज में आ जाते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो हमारे पाँच हज़ार रुपये की लोन यहाँ पर ऐड हो चुकी है और वो अभी अंडर प्रोसेसिंग में है। अब यहाँ पर एक चेकिंग चल रहा है, थोड़ी देर में ही हमें यहाँ पर पता चल जाएगा कि हमारी लोन हमें मिलेगी या नहीं मिलेगी। तो हम यहाँ पर थोड़ी देर वेट कर लेते हैं और थोड़ी देर बाद हम फिर से इस एप्लीकेशन को ओपन करते हैं।
तो मात्र पाँच मिनट के बाद दोस्तों मैंने फिर से इस एप्लीकेशन को ओपन किया तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आया और यहाँ से ही दोस्तों इसका असली खेल शुरू होता है, जिसमें आप देखोगे तो बताया गया है कि आपकी प्री अप्रूव लोन अमाउंट थी पाँच हज़ार रुपया, जो कि अंडर वेरिफिकेशन के लिए गई थी, लेकिन आपकी लोन अभी डिक्लाइन हो चुकी है, यानी कि ये पाँच हज़ार रुपये की लोन आपको नहीं मिलेगी। इसका रीज़न क्या है उसके बारे में यहाँ पर कोई भी चर्चा नहीं की है। यहाँ पर सिर्फ इतना बताया गया है कि आपकी एप्लीकेशन हमारी पॉलिसी के अंडर नहीं आती, बस इतना ही बोला है और हमारी एप्लीकेशन को डिक्लाइन कर दिया है। तो यही है दोस्तों इसकी सच्चाई। यहाँ पर हम वन नाइन्टी नाइन रुपया पे करते हैं तो भी हमें यहाँ पर लोन नहीं मिलती। अब यहाँ पर दोस्तों हमें लोन मिले या ना मिले, या जो हमने वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ की फीस पे की थी वो रिफंडेबल नहीं है, यानी कि वो हमारी फीस चली जाएगी। तो हमारे केस में भी दोस्तों हमारा वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ का फीस चला गया है। लेकिन कोई बात नहीं दोस्तों, मुझे उसका दुख नहीं है, लेकिन मैंने आपको जो सच्चाई बताई है उसकी मुझे खुशी है, ताकि आप भी ये वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ पे करके इसी मुसीबत में ना फंसो। तो यही है दोस्तों इसकी सच्चाई। यहाँ पर दोस्तों लोन सौ परसेंट में से वन परसेंट लोगों को ही मिलती है और उसमें भी जिसका सिविल स्कोर बहुत ही बढ़िया होता है और जिसकी सैलरी बहुत ही हाई होती है उसको ही एक कंपनी लोन देती है। अदरवाइज हमारे जैसे लोगों को एक कंपनी सिर्फ लूटती है। तो इसी वजह से दोस्तों मैं हर एक वीडियो में बताता हूँ कि कोई भी एप्लीकेशन लोन देने से पहले अगर आपसे पैसा मांगे तो आपको बिल्कुल भी नहीं देना चाहिए, वो एप्लीकेशन फ्रॉड ही होती है। और दोस्तों इसीलिए मैंने शुरुआत में आपको बताया था कि आप ये वीडियो पहले पूरा देख लो, उसके बाद अगर आपको एप्लीकेशन सही लगे तो आप यहाँ पर लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो मैंने इस वीडियो में इस एप्लीकेशन की पूरी सच्चाई बता दी है। अब आपको यहाँ पर एप्लीकेशन सही लगे तो आप इस एप्लीकेशन की तरफ जा सकते हो। आज के वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो like, share, comment and subscribe करना ना भूलें। तो चले दोस्तों मिलते हैं एक और ऐसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।